नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर Khoj Khabar कार्यक्रम। सबसे पहले श्रद्धांजलि गुजरात के मोरबी झूला पुल में जो टूटा, उसमें जो लोग तकरीबन 140 जो जाने गई हैं, उन सबको हार्दिक श्रद्धांजलि। जो लोग घायल हुए हैं उनके जल्दी होने, ठीक होने की कामना। दोस्तों, जब यह पुल गिरा, यह तकरीबन 150 साल पुराना पुल है जिस पर पिछले छह महीने से मरम्मत का काम चल रहा था और महज पांच दिन पहले इसे खोला गया। इस पर टिकट भी लगता है। और जिस तरह से यह पुल गिरा, यह बता रहा है कि विकास का जो विश्व स्तरीय नमूना है वह क्या है, गुजरात का जो मॉडल है वह क्या है। और उससे भी बहुत अहम बात, यह घटना जो सामने ला रही है वह डराने वाला है। वह बता रहा है कि पूरा का पूरा सिस्टम, पूरी की पूरी सरकार किस तरह से अमानवीय है, किस तरह से भ्रष्टाचार को बचाने के लिए किसी भी हद तक जाने के लिए लोग तैयार हैं। लेकिन सबसे पहले जो बहुत अहम सवाल उठ रहे हैं वह आपके साथ साझा कर रहे हैं हम। स्क्रीन पर देखिए, इस कंपनी को ठेका दिया गया, ओरेवा कंपनी को, इस पुल के मेंटेनेंस का, रखरखाव का और जो पूरा का पूरा काम चला सात महीने का, उसका काम ओरेवा कंपनी के पास है। यह कंपनी, इसका जो प्रोफाइल है सोशल मीडिया पर, पब्लिक डोमेन में, इसकी Website पर, उसे देखकर पता चलता है कि यह घड़ी बनाने का काम करती है, बल्ब बनाने का काम करती है, लेकिन कहीं से भी उसकी अपनी Website यह नहीं बताती कि वह इस तरह के पुल के रखरखाव के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर के किसी भी कामकाज में लगी हुई कंपनी है। सबसे पहला सवाल कि आखिर इस कंपनी के पास यह ठेका कैसे आया और क्यों आया। दूसरा सीधा सीधा सवाल, जैसे ही यह घटना होती है लोग मारे जाते हैं, मरने वालों की संख्या बढ़ती जाती है, वैसे ही पूरी की पूरी साजिश रची जाती है इस घटना को एक षड्यंत्र में तब्दील करने की। इसे हैशटैग करवाया जाता है Sabotage के नाम पर। और आप देखिए, वे तमाम लोग इसमें शामिल हैं जो भाजपा से जुड़े हुए हैं, भाजपा के मंत्री हैं या फिर जिन्हें खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फॉलो करते हैं। और वे क्या कहते हैं, दो साल पुराना एक वीडियो सोशल मीडिया पर डाला जाता है। सिर्फ सोशल मीडिया पर ही नहीं, मुख्य धारा के मीडिया भी इसे दिखाता है और कोई मीडिया यह बताता है कि यह अभी का वीडियो है और कोई मीडिया यह बताता है कि 24 घंटे पहले का वीडियो है, जबकि हकीकत यह है कि यह वीडियो तकरीबन दो साल पुराना है, जिसे खुद जो यूट्यूबर्स हैं उन्होंने डाला था। और इसके जरिए एक साजिश रची जाती है। वह साजिश यह है कि कुछ लोग, कुछ लड़के जो पुल पर चढ़े हैं, वे पैर से, जी हां पैर से इस पुल को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। अब आप देखिए, ये जो घिनौनी साजिश है, ये दरअसल जो असली घोटाला है, जो बड़े पैमाने पर फ्रॉड है, जो बड़े पैमाने पर जाने गई हैं, उससे हमारा और आपका ध्यान भटकाने की आपराधिक कार्रवाई है। क्योंकि हम सब जानते हैं कि जो झूला पुल है, सिर्फ यही नहीं, पूरी दुनिया में, चाहे लक्ष्मण झूला हो ऋषिकेश में, तमाम झूले जो सस्पेंशन झूले होते हैं वे हिलते हैं। उनका पूरा का पूरा स्ट्रक्चर ही होता है कि जब आप उसे पार करते हैं वो हिलते हैं, वह सॉलिड बेस पर नहीं बने होते हैं। और यहां देखिए कि जो लोग इस वीडियो को शेयर कर रहे हैं वे बताने की कोशिश कर रहे हैं कि कुछ लोग साजिशाना तौर पर इस पुल पर गए और इस पुल को हिलाने की कोशिश की, तोड़ने की कोशिश की, और यह इतना बड़ा पुल जो नदी के ऊपर बना है वह गिर गया। जो मोच्चू नदी पर बना हुआ पुल है वह जिस तरह से गिरा, उसका असल वीडियो भी अब हमारे सामने है, जो इस समय आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। और आप ध्यान से देखिए कि 500 लोग जो गए हैं वे किस तरह से गिरे हैं, किस तरह से उन्हें मरने के लिए इस भ्रष्ट सत्ता ने छोड़ दिया, यह सब हमारे सामने है, यह एविडेंस हमारे सामने है। और तो और पिछले पांच दिन में हजारों लोग इस पुल से पार किए। और दूसरा झूठ जो रचा जा रहा है भ्रष्ट तंत्र को बचाने के लिए कि इस पुल को खोलने का फिटनेस सर्टिफिकेट नहीं था, यानी यह कोशिश की जा रही है बताने की कि यह पुल बंद तो गया था लेकिन फिटनेस सर्टिफिकेट जारी नहीं किया गया। अब देश की जनता को इतना बड़ा झूठ और फ्रॉड परोसा जा रहा है। पांच दिन से यह खुला हुआ है। 26 अक्टूबर को खोला गया यह पुल। 26 अक्टूबर को गुजराती नया साल मनाया जाता है, उस दिन यह पुल खोला गया। तब से लेकर कल तक यह पुल चल रहा था, टिकट कट रहा था, उसकी भी फोटो आपके पास स्क्रीन पर है। यह सब कुछ पब्लिक डोमेन में है। हजारों लोग इस पुल को इधर से उधर तक क्रॉस कर रहे हैं, लेकिन पूरा सिस्टम ऐसा बनाया गया, पूरी कहानी ऐसी रची जा रही है जैसे जो सबसे बड़े भ्रष्ट लोग हैं उन्हें बचाने के लिए पूरी की पूरी तैयारी, पूरी की पूरी कहानी सबको परोसी जा रही है। कोई यह पूछने को तैयार नहीं है कि यह पुल जब बन के तैयार हुआ, पांच दिन से चल रहा है, कैसे शुरू हुआ, टिकट कट रहा है, क्या सरकार सोई हुई थी? गुजरात में जो सरकार है, जो चुनाव की तैयारी में पूरी तैयारी के साथ लगी हुई है, रोज एक के बाद एक उद्घाटन हो रहे हैं, क्या गुजरात की सरकार को यह पता नहीं था? और अगर नहीं पता था तो क्या अभी तक किसी ने इस्तीफा दिया? इतनी बड़ी चूक है, इतना बड़ा अपराध है। 140 से अधिक जानें जा चुकी हैं, कितने लोग घायल हैं, इसकी कल्पना हम और आप आराम से कर सकते हैं इस वीडियो को देखकर। इतनी जानों को जोखिम में डालने वाले लोग कौन हैं? उन्हें छुपाने के लिए जो तंत्र तैयार हुआ, जिसमें तमाम के तमाम लोग एक के बाद एक ट्वीट करते हैं और इसे सिर्फ गुजरात चुनाव से ही नहीं जोड़ते। अब आप देखिए, ये जो ट्वीट आपको दिखाई दे रहा है स्क्रीन पर, इसमें सिर्फ इन लड़कों की बात नहीं है, बात बहुत गंभीर है। यहां पर बात हो रही है Urban Naxal की भी। हैशटैग Urban Naxal इस्तेमाल किया गया है, हैशटैग गुजरात चुनाव इस्तेमाल किया गया है। क्या ये महज इत्तेफाक है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब गुजरात में पूरा का पूरा चुनाव कैंपेन चला रहे हैं, वो एक के बाद एक इन तमाम नामों को दोहरा रहे हैं? और जब गुजरात सरकार इतने साफ-साफ फंस रही है, उस समय यह बताने की कोशिश एक तरफ से की जा रही है कि यह पुल सरकार की गड़बड़ी, सरकार के भ्रष्ट आचरण की वजह से नहीं, कुछ साजिश करने वालों की वजह से गिरा है। यह बहुत गंभीर है। यह गंभीर इसलिए है क्योंकि ये दोनों साजिशें जो हो रही हैं, दरअसल जिन लोगों की जानें गई हैं उन लोगों का अपमान करने की कोशिश है यह, क्योंकि यहां पर तकरीबन हिसाब वही बताया जा रहा है कि जो लोग पुल पर चढ़े थे उनमें से कुछ लोग ऐसे हैं जो खुद अपनी मौत के लिए जिम्मेदार हैं।
यह निश्चित तौर पर जो लोग मारे गए हैं उनका अपमान है और इस तरह की तमाम हरकतों को तुरंत रोकना बेहद जरूरी है, एक्सपोज करना बेहद जरूरी है। ये जो दर्दनाक हादसा है यह कई अहम राजनीतिक सवाल को हमारे आपके सामने पेश कर रहा है। मिसाल के तौर पर 30 अक्टूबर को यह घटना होती है जहां पर लोग मारे जाते हैं। अभी तक शवों की गिनती चल रही है, घायलों की संख्या हमें आपको ठीक-ठीक अभी तक मालूम नहीं है। इस बीच गुजरात में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचते हैं। वे जाते हैं गुजरात के केवड़िया में, जहां पर राष्ट्रीय एकता दिवस की परेड डिजाइंड है, यानी यह आयोजन होना है। यह आयोजन सरदार पटेल के जन्मदिन पर आयोजित किया गया है। जो भव्य मूर्ति बनी है उस मूर्ति के इर्द गिर्द पूरा आयोजन अपने पूरे वैभव के साथ होता है, उसमें लेश मात्र कमी नहीं आती है। प्रधानमंत्री जो अपनी तमाम अलग-अलग ड्रेसेस के लिए, परिधानों के लिए मशहूर हैं, वे आज भी अपने पूरे सज धज के साथ देश को, दुनिया को संबोधित करते हैं। हाँ, निश्चित तौर पर बीच में वह याद करते हैं उन लोगों को भी जो लोग मारे गए, दुख व्यक्त करते हैं अपने भाषण में, लेकिन पूरा भाषण एक राजनीतिक भाषण, चुनावी तैयारी का भाषण है। और इसी क्रम में उनका एक और वीडियो जो इस दुर्घटना के बाद से बहुत वायरल है, जिस पर चर्चा करनी बेहद जरूरी हो रही है, वह बता रहा है कि किस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 7 अप्रैल 2016 को जब चुनाव चल रहे थे पश्चिम बंगाल में, उस समय कोलकाता में भी एक पुल गिरा था, वहां पर भी लोग मारे गए थे। और आप देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कितनी अभद्र भाषा का इस्तेमाल करते हैं।
ब्रिज टूट गया, ये एक्ट ऑफ गॉड नहीं, ये तो एक्ट ऑफ फ्रॉड है, फ्रॉड। एक्ट ऑफ फ्रॉड का परिणाम है। ये एक्ट ऑफ गॉड तो उस मात्रा में जरूर है क्योंकि चुनाव के दिनों में गिरा ताकि पता चले कि आपने कैसी सरकार चलाई है। इसलिए भगवान ने लोगों को संदेश दिया है कि आज ये ब्रिज टूटा, कल ये पूरा भी खत्म कर देगी, इसको बचाओ, ये भगवान ने संदेश भेजा।
कोलकाता में पुल गिरता है, लोग मारे जाते हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी रैली में बताने की कोशिश करते हैं कि यह भगवान का संदेश है, ताकि पूरे राज्य में पता चले कि ममता बनर्जी कितनी भ्रष्ट हैं।
और शायद जब गुजरात में यह घटना होती है तब लोग उसी घटना को याद करते हुए दोनों वीडियोस को साथ चला रहे हैं और पूछ रहे हैं कि प्रधानमंत्री जी, यह एक्ट ऑफ गॉड है यह एक्ट ऑफ फ्रॉड है। हम खुशकिस्मत हैं कि गुजरात में जब यह दर्दनाक हादसा होता है उस समय हमारे पास प्रधानमंत्री की तर्ज पर ही कोई भी विपक्ष का नेता इतनी गंदी अश्लील भाषा का इस्तेमाल गुजरात में मारे गए लोगों के बारे में नहीं करता। सारे लोग अफसोस प्रकट करते हैं, सारे लोग श्रद्धांजलि देते हुए दिखाई देते हैं, सारे लोग दुख व्यक्त कर रहे हैं, यह कह रहे हैं कि यह हादसा नहीं होना चाहिए। लेकिन साथ ही साथ यह जो वीडियो है जो वायरल हुआ है, यह बता रहा है कि किस तरह से जो राजनीतिक नैतिकता है उसका उल्लंघन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चुनाव हो या फिर विपक्ष की सरकारों को निशाना लेना हो तब करते रहे हैं। और शायद यह एक बहुत बड़े सवाल के तौर पर हमारे आपके सामने आज मुंह बाए खड़ा है। दोस्तों, बहुत से लोग जब इस तरह की दुर्घटनाएं होती हैं तो कहते हैं कि इस पर सवाल नहीं उठाने चाहिए, इस पर मीडिया को तकलीफ दे प्रश्न पूछने नहीं चाहिए सरकारों से। और शायद यही सबसे बड़ी कसौटी है मीडिया की कि वह बताए जनता को कि ये जो घटना हुई है, इतने लोग जो मारे गए हैं इस दुर्घटना में, इसका असली गुनाहगार कौन है, वह कौन सा तंत्र है जिसकी वजह से इतने लोगों की जानों को नुकसान हुआ, इतने बड़े पैमाने पर लोग घायल हुए। आखिर वह भ्रष्ट तंत्र कहाँ है, उसकी चाबी कहाँ है? और जो लोग मीडिया में बैठे हुए हैं, जो लोग ये सवाल नहीं उठा रहे, जो सरकार और सरकार को बचाने के लिए जो पूरा तंत्र है उसके साथ खड़े होकर हादसे के समय से ही यह कोशिश कर रहे हैं कि इसे एक बाहरी षड्यंत्र में तब्दील कर दें, वे दरअसल गुजरात में हुए इस हादसे में मारे गए लोगों के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। और यह मामला यही नहीं रुकता। अभी जो लेटेस्ट ट्रेंड दिखाई दे रहा है उससे दो चीजें बहुत साफ हुई हैं कि सोशल मीडिया पर एक बहुत कोशिश की जा रही है, चाहे फेसबुक हो, ट्विटर हो, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटीज हो, कि इसे एक साजिश में तब्दील किया जाए। इसीलिए हैशटैग Sabotage यानी षड्यंत्र को ट्रेंड करवाया जा रहा है। इसी क्रम में बात कर्नाटक की। कर्नाटक के उन पत्रकारों को सलाम जिन्होंने मुख्यमंत्री दफ्तर से दिवाली में तोहफे के तौर पे जो लाखों रुपए कैश दिए गए थे उन्हें लेने से इनकार कर दिया, इसे पब्लिक डोमेन में डाला और बताया कि यह भ्रष्टाचार है। जी हां, यह जो घोषित भ्रष्टाचार है यह हमारे देश के लिए कितना जानलेवा है, इसकी क्रूर मिसाल हमने मोरबी में अभी-अभी देखी है। लेकिन इस तरह की अनगिनत मिसालें हमारे चारों तरफ फैली हुई हैं। वजह बहुत साफ है, क्यों आखिर कर्नाटक में पत्रकारों को लाखों रुपए की रिश्वत के तौर पर दिवाली में गिफ्ट दिया गया, कैश दिया गया, ताकि वहां पर जो भ्रष्टाचार चल रहा है उसके बारे में मीडिया में बात बहुत कम हो। यहां आप सब जानते हैं कि कर्नाटक में बहुत आम फहम चीज है, अनगिनत खबरें भी आ चुकी हैं कि किस तरह से 40% कमीशन सीधे मुख्यमंत्री दफ्तर में जाता है और इसे लेकर पे सीएम, जिस तरह से पेटीएम होता है उसी तरह से पे सीएम के पोस्टर्स भी कर्नाटक में लगे थे, जहां स्कैन कोड के साथ पोस्टर लगाए गए थे। और इसी क्रम में जिस तरह से इस ठेकेदार ने, जी हां, कर्नाटक के ठेकेदार ने राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री को बेहद मार्मिक चिट्ठी लिखी और कहा कि मुझे मर्सी किलिंग की अनुमति दी जाए, यानी मुझे आत्महत्या करने की अनुमति दी जाए। क्यों? क्योंकि सरकार 1 करोड़ से अधिक बिल उनके दबा के बैठी हुई है, उनका भुगतान नहीं हुआ और वह घोषित तौर पर कहते हैं कि 40% कमीशन मांगा जा रहा है। दोस्तों, एक बात जो बहुत खुलकर सामने आ रही है, जो मोरबी में 140 से अधिक जाने गई हैं भारतीय नागरिकों की, वे सब बचाई जा सकती थीं अगर इस भ्रष्ट तंत्र पर रोक लगती, अगर जवाबदेही तय होती, अगर चुनाव के लिए हड़बड़ी में तमाम घोषणाएं करनी, तमाम चीजों को खोलने की हड़बड़ी न दिखाई जाती, प्रोसीजर फॉलो किया जाता। आज की तारीख में वे तमाम लोग जो दुखी हैं इतनी जानों से जाने से, उन सबको मिलकर पूछना चाहिए आखिर गुनाहगार कौन है। ये जो लोग मारे गए ये सब भारतीय नागरिक हैं जिन्हें जिंदा रहने का हक है।
इनमें बड़े पैमाने पर बच्चे और महिलाएं भी हैं। दोस्तों, दुख के समय सही सवाल उठाना बेहद ज़रूरी है। आप भी हमारे साथ उठाइए, देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए NewsClick Khoj Khabar. शुक्रिया।